दोस्तों वीडियो सुरू करने से पहले रेड कलर के सब्सक्राइब बटन दबा कर चैनल सब्सक्राइब करें और उसके बगल में आपको जो बैल आइकन दिखे उसे भी प्रेस करना न भूलें जिससे आपको हमारे वीडियो की पहली नोटिकेशन सबसे पहले प्राप्त हो सक अमेरिका के वग्यानिक थे और बच्पन में जो उनकी कहानी है वो थोड़ा सा बहुत ही डिफरेंट है उनके जिवन काल से क्योंकि बच्पन में वो पढ़ने में बिल्कुल अच्छे नहीं थे लेकिन फिर भी उनके जो माताप्ता थे वो उनको बहुत सपोर्ट करते थे और जो और एक बार की बात है कि अडिसन स्कूल गय हुए थे त अपने टीचर से क्वेस्टे कि ने क्या कि मैडम ये बताइए कि जासे चुडिया उड़ती है तो आपने बताए कि उनके पंख होते हैं लेकिन पतंगों कोई पंख पर पतंग क्यों उड़ती है किसे आए दिमाग में क्वेशन आया कि अगर पक्षी के पंखे के पंख पंख नहीं होते तो फिर पतंग क्यों इस उड़ती है तो यह क्वेशन आने पर तो यह पर उन्हें इस ग्वेश्टीन का जवाब ने से पूछा जब strange प्रवाफ उन्हों में और गुस्सा आ गई, उन्होंने कहा कि लड़का बेवकूफ है, और। इसके पास दिमाग वो उसको ले गए और उसको ले जाकर उसकी मा जो है उसको हमशा अपने हिसाब से उसकी जवाब, questions का जवाब देटी इसकी पढ़ाती थे उसको और उसको घर में फढ़ाने लगी और साथ ही साथ है, Edison के जो parents थे उसको हर किताब complete करने पर लगबक 25 cents एक तरह से motivation के लिए उसक किताबे खरित के लाता था उन्हें पढ़ता था तो इस तरह सो ने बहुत सारे किताबे पढ़ी और एडिसन को प्रयोग करने के सौक था तो अक्सर वह प्रयोग भी किया करता था कुछ कुछ कोई ना कोई experiment करता रहता था एक बार की बात है कि Edison अपनी माग साथ जाता है और वो पोल्टिल फार्म से वकर गुजरता है वो देखता है कुछ मुर्गियां अंडे को बैठी हुई हैं तो वो अपनी माँ से पहुंचता है कि मा ये मुर्गियां अंडे पर क्यों बैठी हैं तो मा ने बता है कि अगर अंडे को पर कोई बैठता है तो इसका मतलब है कि उससे फिर चूजे निकलेंगे तो एक दिन घर पर मा नहीं थी एडिसन क्या करता है कि घर शे बाहर जाता है बाजार जाता है वहां से एक दरजान अंडे खरीद के लाके घर में उसको रखता है और अंडोग पर बैठ जाता है अंडोग पर काफी दिर तक बैठा हुआ था तब उसकी मा जाती है और उप पहुंचती है बैठा क्या कर रह जब वो खड़ा होता है तो सारे एंडे फोड चुके होते हैं और उसकी पैंट खराब हो चुकी होती है और इस तरह से उसकी काफी पिटाई भी होती है ऐसे ही एक दिन की घटना है कि Edison ने देखा कि एक चुडिया आई जमेन पर उसने कुछ कीड़े उठाए अपने चोच में और उसको दबा के उड़ गई Edison दिमाग में विचार आया कि लगता है चुडिया इसलिए उड़ पाती है क्योंकि ये कीड़े में कोड़े खाती है अगर हम भी कीड़े में कोड़े खाए अगर इंसान भी कीड़े में कोड़े खाए तो साइध हो भी उड़ सकता है तो उसन जांने उससे बोला कि क्या तुम उड़ना चाहती हो नौकरानी बेटी बली हां उड़ना चाहते हैं उसके लिए पतार्थ बनताह कूर्ममhm पी कि उड़ी तो नहीं लेकिन कहीं न कहीं बीमार पड़ गई और उसको फिर डक्टर से इलाज करवाना पड़ा और इसके लिए भी एडिसन को पनी मां से बहुत फटकार मिली तो इस तरह से एडिसन कुछ ना कुछ बहुद्ट करता रहता था उसके बाद उसने बहुत सारे एक्सיुट के लिए उसने ऐक ग्रान stopping का विसकार किया और बहुत सारे जो आवे उसकार किया बहुत सारे इसनका विशारथा की हमें दुनिया को आसी चीज देनी है जो कि डिस्ट्रक्टिव ना हो विनास्कारी ना हो इसलिए एडिसन अपना काफी समय प्रियोग सालम बिताता था उसने अपने छोटी सुम्र में अब बार निकालने का भी काम सुरू किया था और उसने छपाईक मसीन भी खुदी खरीदी हुई थी और मालगाड़ी के जाता और ट्रेन में आग लग जाती है और इसके बाद से उसका जो ट्रेन का सफर था या ट्रेन का जो प्रियोग था उसमें जो उसकी लैबरेटरी थी वो सारी बंद हो जाती है एडिसन ने विजार किया था कि हमें दुनिया को कुछ ऐसा देना है जिससे कि दुनिया हमें हमें लंबे समय तक याद रखे और दुनिया विनाश ना हो किसी व्यक्ति का किसी तरक नुक्सान ना हो और इसके लिए इडिसन ये प्रयोग पर प्रयोग करना जारी रखा उसने लगभग 1200 के असफल प्रयोग किये और उसने दुनिया से वादा किया उसने अपने लोगों से वादा किया कि आने वाले समय मैं आपको बिजली का बल दोंगा जिससे की जो अंधेरा है वो दूर हो जाएगा और उसके लिए वो लगातार प्रयोग भी करता रहा 1878 में उसने मनुस की आवाज को पुनाहा सुनाने वाली मसीन ग्रामोफोन का विस्कार कर लिया था और इसी साल अमेरिके कर राष्ट्रपती के निमास पर वाइट हाउस में उसे बुलाया गया था और एडिसन इस तरह से पूर अमेरिका में प्रशिद्ध हो गया इसी के एक साल के बाद मिन्स लगभग 1880 में ही वह अपना जो बिजली का बल्ब था उसको बनाने में भी सफल हो गया और प्रथम विस्द्ध के दोरां भी उसने लगभग 40 विद्धोप योगी अविस्कार करके देश की सिवा भी की थी और इस तरह से एडिसन ने विस्द्ध को प्रकास दिया और हसी देकर अपना वाइदा पूरा किया और इसी लिए इस जो चैप्टर का नाम है वो रखा गया दोस्तो यह एक्स्प्राइशन आपको जैसे भी लगी हो आप हमें जरूर बताइएगा आप हमें कमेंट के माध्यम से अपनी बात बता सकते हैं और अगर आपको अच्छा लगा हो तो इस चैनल को लाइक कीजिएगा सब्स्राइब कीजिएगा और शेयर कीजिएगा ताकि हमें अपने कमेंट के माधिम से हमें उस प्रोट साहित करते रहे हैं जै हिन जै भारत मिलते हैं नेक्स वीडियो में हलो मैं आफका दोस्ति विलाबादी और मैं लेकर आ रहा हूँ आपके लिए ट्रेकी ऐम डिस्कृप्टिय उख्रीयो कर्का है हां प्रेंड्स यह जोर कर्टाई होंगी त्रिकी ऐम डिस्कृप्टियो में थर से本 जिन और यहर्ट टोटी तो ये फ्री होंगी जो कि Saturday और संडे को जय महादेव Academy में चलेंगी जय महादेव Academy मुंडेरा में सेनिक Public School में है सेनिक Public School में मुंडेरा में आपको एक अच्छाएं साम किसमें उपलब्द होंगी तो जो भी Friends यहां पर फ्रीक अच्छाएं प्राप्त करना चाहते हैं वो जल् कि अपना अस्थान पहले से बुक करवाएं जिसमें कि आपको एक भी रुपए नहीं देना है कोई पैसा नहीं देना है ये टुटली फ्री है जिसमें आप हर तरह से टीटी एससीट बैंक रेलवे एर फोर्स ने भी हर तरह की एक्जाम्स की जो इंग्लिस की जरूरते हैं वह को पूरी हो पाएं